Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज हम डिस्कस करेंगे types of teeth के बारे में। हमारे जो माउथ है उसमें कितने टाइप्स के teeth प्रेजेंट होते हैं, देन उनकी क्वांटिटी कितनी होती है, ये सारी चीज़ें आज हम डिस्कस करेंगे। एडल्ट में उसकी क्वांटिटी, teeth की क्वांटिटी कितनी होती है, देन चाइल्ड में teeth की क्वांटिटी कितनी होती है, ये सारी चीज़ें आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए जान लेते हैं teeth के बारे में। तो हमारे जो माउथ है उसमें 4 टाइप्स के teeth प्रेजेंट होते हैं। पहला होता है इंसीजर, दूसरा होता है केनाइन, तीसरा होता है प्रीमोलर एंड चौथा होता है मोलर। ये 4 टाइप्स के क्या होते हैं हमारे माउथ में teeth प्रेजेंट होते हैं। कौन सा कौन सा होता है? इंसीजर होता है, केनाइन होता है, प्रीमोलर, देन मोलर। ये 4 टाइप्स के teeth अपने माउथ में प्रेजेंट होते हैं। देन हम अब जान लेते हैं ये कितने कितने होते हैं, इनकी क्वांटिटी कितनी होती है। फर्स्ट वाला इंसीजर। इंसीजर जो होता है अपने जो माउथ का फ्रंट teeth है, फ्रंट यानी कि सामने वाला जो teeth है, जो 4 teeth है फ्रंट वाले, उसको बोलते हैं इंसीजर। इंसीजर की क्वांटिटी कितनी होती है? जो नीचे साइड होता है वो 4 होता है, देन ऊपर साइड क्या होता है 4 होता है, तो इसकी क्वांटिटी जो है 8 होती है और ये शाकाहारी के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। देन उसके बाद आता है केनाइन। केनाइन जो होता है नुकीला दांत होता है, जो इंसीजर के बाद आता है। इंसीजर के बाद जो आता है उसे क्या बोलते हैं केनाइन, जो होता है नुकीला होता है। इसकी क्वांटिटी कितनी होती है? राइट साइड 1 होती है and left side 1, then ऊपर में क्या होता है दोनों साइड 1 1 होता है, तो इसकी पूरी क्वांटिटी 4 होती है। ये मांसाहारी के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए लायन में, लायन में क्या होता है, जो केनाइन होता है ब्रॉड होता है, जो नुकीला होता है, ब्रॉड नुकीला, जो ये क्या होता है मांसाहारी के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, मांस खाने के लिए उनमें ये जो केनाइन होता है वो ब्रॉड होता है। देन उसके बाद आता है प्रीमोलर। प्रीमोलर जो होता है केनाइन के बाद वाले teeth को बोलते हैं प्रीमोलर। ये राइट में 2 होते हैं, देन लेफ्ट में 2 होते हैं, यानी कि नीचे जो होता है वो 4 होते हैं टोटल, देन ऊपर 4 होते हैं। Right and left side 2 2, ऊपर भी क्या होते हैं 4 होते हैं। तो इसकी प्रीमोलर की पूरी क्वांटिटी कितनी होती है 8 होती है। उसके बाद आता है मोलर। मोलर जो होता है लास्ट वाला teeth होता है, जो राइट साइड में 3 होता है, लेफ्ट साइड में 3 होता है, यानी कि नीचे जो होता है पूरे 6 होते हैं। देन ऊपर राइट एंड लेफ्ट 3 3 होते हैं, ऊपर भी 6 होते हैं, तो उसकी पूरी क्वांटिटी कितनी होती है 12 होती है। जो मोलर होती है उसकी पूरी क्वांटिटी कितनी होती है 12 होती है। जो लास्ट वाला मोलर होता है यानी कि थर्ड मोलर, थर्ड मोलर को विजडम teeth भी कहा जाता है, विजडम teeth को अक्ल दाढ़ भी कहा जाता है, जो, अ, 24 ईयर के बाद ही निकलता है। किसी किसी का जो होता है 24 ईयर के बाद ही निकलता है या किसी का पहले निकल जाता है, ठीक है।
तो पूरे जो teeth की क्वांटिटी हुई वो कितनी हुई? Thirty two. Thirty two जो teeth है वो एडल्ट में पाया जाता है। अब जान लेते हैं चाइल्ड में, चाइल्ड में कितने teeth प्रेजेंट होते हैं। तो बच्चों में क्या होता है? इंसीजर। इंसीजर यानी कि सामने का फ्रंट दांत, जो सामने का फ्रंट teeth है वो क्या है? इंसीजर है ना। उसकी क्वांटिटी कितनी होती है बच्चों में? नीचे फोर देन ऊपर फोर, इसकी क्वांटिटी पूरी टोटल कितनी होती है? एट होती है। देन उसके बाद आता है के नाइन। के नाइन की बच्चों में क्वांटिटी कितनी होती है? फोर होती है। Right side one, left side one, then ऊपर दोनों साइड वन वन, ठीक है। तो इसकी पूरी टोटल क्वांटिटी कितनी होती है बच्चों में? फोर होती है। उसके बाद आया था जो एडल्ट में क्या आया था? प्रीमोलर। तो प्रीमोलर जो होता है बच्चों में एब्सेंट होता है, बच्चों में प्रेजेंट प्रीमोलर नहीं होता, प्रीमोलर बच्चों में प्रेजेंट नहीं होता। देन उसके बाद आता है मोलर। मोलर में क्या हो रहा था? थ्री मोलर हो रहे थे। एडल्ट में कितने हो रहे थे? थ्री मोलर प्रेजेंट थे ना। तो कौन सा कौन सा? First, second and third molar है ना। तो थ्री मोलर प्रेजेंट थे किसमें? एडल्ट में। बट बच्चों में क्या होता है? टू ही मोलर प्रेजेंट होता है, first molar, second molar, third molar जो होता है प्रेजेंट बच्चों में नहीं होता। समझ में आया? इंसीजर कितना होता है? एट होता है। केनाइन कितना होता है? फोर होता है। प्रीमोलर प्रेजेंट नहीं होता है। मोलर कितना होता है? एट होता है। जो लास्ट वाला जो मोलर था, थर्ड मोलर, वो हट जाएगा। मोलर वो लास्ट वाला मोलर प्रेजेंट नहीं होता। थर्ड मोलर क्या बोलते हैं? विजडम teeth, विजडम टूथ बोलते हैं, वो प्रेजेंट नहीं होता चाइल्ड में। तो चाइल्ड में टोटल क्वांटिटी कितनी हुई टूथ की? ट्वेंटी। ट्वेंटी जो ट्वेंटी teeth प्रेजेंट होते हैं किसमें? चाइल्ड में। और एडल्ट में थर्टी टू। एक बार फिर से रिवीजन कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। तो क्या हो रहा था? इंसीजर। इंसीजर में सामने का फ्रंट वाला teeth, सामने का जो फ्रंट वाला teeth यानी कि फोर teeth जो होते हैं फ्रंट में, उसको क्या बोलते हैं? इंसीजर। उसकी क्वांटिटी कितनी होती है? एट। देन उसके बाद क्या आ रहा था? के नाइन। इंसीजर के बाद क्या आ रहा था? के नाइन, जो कैसा दिखता है? नुकीला दिखता है, है ना। जो किसमें ब्रॉड होता है? लायन में, जो मांसा मांस खाते हैं उनमें क्या होता है? ये के नाइन ब्रॉड होता है। इसकी क्वांटिटी कितनी होती है? फोर होती है। नीचे टू, देन ऊपर two, right and left one one रहता है नीचे, देन ऊपर में भी right and left one one रहता है। इसकी क्वांटिटी कितनी होती है? फोर होती है। देन उसके बाद आ रहा था प्रीमोलर। प्रीमोलर में की क्वांटिटी कितनी होती है? Right side two, left side two, then ऊपर में दोनों साइड टू टू। इसकी क्वांटिटी कितनी हुई? पूरी एट हो गई, ठीक है। देन उसके बाद आ रहा था मोलर। मोलर की क्वांटिटी कितनी होती है? Right side three, left side three, then ऊपर दोनों साइड थ्री थ्री। तो इसकी क्वांटिटी कितनी थी? ट्वेल्व। ट्वेल्व क्वांटिटी थी इसकी, किसकी? मोलर की।
मोलर के नाम क्या होते हैं? फर्स्ट वाला मोलर को first molar, second molar and third molar. जो थर्ड मोलर है उसको विजडम टूथ भी कहा जाता है या अक्ल दाढ़ भी कहा जाता है। तो एडल्ट में जो होती है teeth की क्वांटिटी कितनी होती है? थर्टी टू। क्वांटिटी किसकी होती, किसमें होती है? एडल्ट में होती है। देन चाइल्ड में ट्वेंटी। तो ट्वेंटी जो teeth होते हैं वो चाइल्ड में होता है। और चाइल्ड में क्या क्या प्रेजेंट होता है? इंसीजर होता है, एट होता है। केनाइन कितना होता है? फोर होता है। प्रीमोलर प्रेजेंट नहीं होता, प्रीमोलर जो होता है बच्चों में प्रेजेंट नहीं होता। और मोलर, मोलर का जो थर्ड मोलर है वो बच्चों में प्रेजेंट नहीं होता। तो इसकी पूरी क्वांटिटी बच्चों में कितनी होती है? बच्चों में कितने teeth होते हैं? ट्वेंटी। ट्वेंटी teeth क्या किसमें होते हैं? बच्चों में प्रेजेंट होते हैं, जिसे मिल्क teeth भी कहा जाता है। थैंक यू फ्रेंड्स, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो इसे please like, share and subscribe करें।